नमस्कार मैं हूँ तम पैंडे और आप देख रहे हैं AEZ News ग्राम पंचाय सराय सिंगही से प्रदहान पद हेतु परत्यासी संजे कुमार यादव पूत्र सीतल परसाद को चुनाव निसान इमली के सामने वाले खाने पर मोहर लगाकर भारी मतों से बिज़ाई बनाए खबर रामसनेही घाट छेतर के थाना असंद्रा अंतरगत ग्राम भाव सिंग पूर से है जहां देविसरन मोरे के घर पर रखी टीन सेड और पकी दिवार पडोस के सिकुमार रावत जो अपने परिवार के साथ सो रहे थे तभी अचानक टीन वा दिवार उनके घर वा चारपाई पर जा गिरी ऐसी घटना का परत्यक शुरूब देखकर परिवार की रूह का अप गई परंत भगवान का लाख लाख सोक्र है की सभी की जान बच गई घर में खड़ी बाईक रिक्सा आदि घरिलू अस्तूओं सहीत कई हजारों का सामान तूट गया और नुकसान भी हो गया तहसील फटेपुर्च के उस रहा गाउं के पास नदी में एक नीलगाए आकर फस गई तभी वहां मौके पर पहुँचे संदीब कुमार और रंजीत कुमार ने देखा कि एक नीलगाए पानी में गिर गई है पहले काफी देर तक उन्होंने निकालने की कोसिस की पानी में जलकुमभी होने के कारण संदीक कुमार और रंजीत कुमार के द्वारा किया गया प्रियास असफल रहा तभी वहां और ग्रामवासियों ने देखा कि उनके गाउं के संदीप मार नील गाए को निकालने की कोशिस कर रहे हैं तभी सारे ग्रामवासियों ने नील गाए को रसी के सारे पानी से बाहर निकाला और लोगों की मदद से एक नील गाए को नया जीवन दान मिल गया जो इस वक्त की तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीरे मौकाय वारदात की हैं जहां पर नील गाए एक जल कुम्भी में फसी हुई है और ग्रामीड वहाँ पर मदद कर रहे हैं उनको निकालने के लिए जो ग्रामीड है वहाँ पर रसी के द्वारा निकालने में म इस तरह से गाउं के लोगों की मदद के काराण और सूजबूज के गाराण एक नील गाय को नया जीवन दान मिल गया A.Z. News के लिए आस्तोस कुमार की रिपोर्ट